Welcome back. मुझे एक ज़माना हो गया है वीडियो डाले हुए, हाँ ज़्यादा ही दिन हो गए ना।
ठीक है।
उसके पहले thank you Kirti Sharma for the membership. अगर आप लोगों ने अभी तक मेंबरशिप नहीं ली है तो ले सकते हो, बस ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के है। हम्म
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ।
तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो मैं अपने कमेंट्स पढ़ रहा था तो उसमें मैं देखा अभी तक लोगों को पता नहीं कैसे Shaders इंस्टॉल किया जाता है, लेकिन मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाया था, तो मैं सोच रहा हूँ एक और बार बना दूँ वो वाला वीडियो। हम्म तो चलो वो वाले वीडियो बनाते हैं। तो सबको पता है tlauncher कैसे Download करते हैं। कोई भी ब्राउज़र पे जाके, आप भी कोई भी ब्राउज़र पे जाओगे तो उधर tlauncher सर्च करोगे तो आ जाएगा, और ये खुल जाओ, ये खुद जब भी खुल जाएगा इस पे जाके Download ये टीएल, और इसमें जाके ये पीसी वाले में क्लिक करने से ऊपर Download हो जाता है। तो मैंने करके रखा है तो मुझे ज़रूरत नहीं पड़ेगा। Download होने के बाद इंस्टॉल कर लेना, java भी इंस्टॉल कर लेना।
नहीं।
तो उसके बाद इम्पॉर्टेंट पार्ट आता है ये, जब ये इंटरफेस खुल जाएगा tlauncher खोलने के बाद, तो इधर ऑप्टिफाइन तो आपको नहीं दिखेगा, आपको पहले दिखेगा रिलीज़ 1.18। 1.18 क्या होता है, वो एकदम बेसिक सा जो माइनक्राफ्ट होता है वही होता है। हमें दो चीज़ों से मतलब है, ये ऑप्टिफाइन या फोर्ज, या फोर्ज ऑप्टिफाइन। तो ये फोर्ज क्या है, अगर आपको माइनक्राफ्ट में मॉड्स लाने हैं, जैसे गाड़ी लाने हैं और डरावने कुछ भूत वूत लाने हैं, तो पड़ता है मॉड लगाना ही पड़ता है तो फिर। हम्म और दूसरा है ऑप्टिफाइन, ये मेरा फेवरेट है क्योंकि इसमें जो काम होता है Shaders का इसी में होता है और किसी में नहीं होता। हाँ होता है फोर्ज प्लस ऑप्टिफाइन में। फोर्ज प्लस ऑप्टिफाइन क्या है, इन दोनों का मिक्स है, तो आप मॉड भी कर सकते हो, उस पर Shaders भी लगा सकते हो।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
तो हाँ, तो मुझे एक बात बताना, इसका अगले वाले वीडियो क्या मैं टेक्सचर पैक के ऊपर बनाऊँ, तो नीचे कमेंट करो, अगर ज़्यादा कमेंट आए तो मैं बना दूंगा, नहीं तो तब देखा जाएगा। हम्म और तो ये हमें सबसे लेटेस्ट वाला ही कर लेना है, लेटेस्ट 1.18.1 है, ये नहीं करेंगे, हम करेंगे ऑप्टिफाइन 1.18.1।
इस पर क्लिक करेंगे। आपका अगर आपका अगर नहीं होगा तो ऐसे इंस्टॉल दिखाएगा। तो हमारा ऑप्टिफाइन इंस्टॉल्ड है तो हम इस पर जस्ट इंस्टॉल करेंगे तो आपका इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद ये एंटर द गेम देना है, आपको एक नाम दे के घुस जाना है, घुस जाओगे तो हो जाएगा। और हाँ, अब इम्पोर्टेंट पार्ट है कैसे हम Shaders कर सकते हैं, मतलब इंस्टॉल कर सकते हैं। Shaders इंस्टॉल करना कोई बड़ी बात नहीं है, बच्चा बच्चा कर लेगा, मैं भी कर लेता हूँ। फिलहाल मैं बच्चा नहीं हूँ, हो से हो भी सकता हूँ, ठीक है। तो ये नहीं चाहिए, ओके डोंट ओके कर देना। तो आपके पास Shaders नहीं है तो मेरे मैंने इतने सारे Shaders के वीडियो बनाए, उनको देखो, उनके डिस्क्रिप्शन में Shaders का लिंक होगा, उसको जाके Download कर लेना। तो मैं दिखाऊंगा ये वाला, ये डाउनलोड्स, डाउनलोड्स में ये वाला BSL Shaders है। तो ये इधर से Download हो गया। आपको क्या करना है, बस इसको कॉपी कर लेना है, बस इसको कॉपी कर सकते हो, कट कर सकते हो। मैं कट ही कर लिया, तो इसे डिलीट करते हैं, एक बार इसे बंद कर देते हैं और इधर आके tlauncher पे राइट क्लिक करके open with file location, open with file location करने से ये सारे खुल जाते हैं। तो इधर हमें ढूंढ लेना है शेडर पैक। शेडर पैक क्या है, कहाँ है बोलो, इधर है। <laughs> तो Shaders पैक में जाके हमें राइट क्लिक करके पेस्ट कर देना है। मुझे ये रिप्लेस मांग रहा है क्योंकि मेरे यहाँ पहले से BSL है, इसलिए मुझे रिप्लेस मांग रहा है, तो मैं रिप्लेस कर दूंगा, नहीं तो आपको ऐसे ही पेस्ट हो जाता है आपका, अगर नहीं होता तो ये पूरा फोल्डर खाली रहता है। और किसी किसी का ये वाला फोल्डर नहीं दिखाता है, उनका एक ही रीज़न है, उन्होंने ऑप्टिफाइन Download नहीं किया है। अगर किया हो किया हुआ होगा तो ये वाला फोल्डर दिखाएगा, अगर फिर भी नहीं दिखा रहा है आप एक फोल्डर बना लो, ये शेडर ये शेडर पैक नाम का ये फोल्डर बना लो, या एक और काम कर सकते हो, अपने जो tlauncher है उसे टोटली डिलीट करके फिर से री इंस्टॉल कर लो, सबसे अच्छा वही है, वो कर लो। और एंटर द गेम करेंगे तो खुलने में थोड़ा टाइम लगेगा। तब तक ये बताओ, क्या आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है या नहीं? क्या आप वो तीन परसेंट लोगों में से हो जो जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है? अगर नहीं तो अभी सब्सक्राइब करो, उस तीन परसेंट को हमें फाइव परसेंट तक लेके जाना है। हाँ, इतना तो कर ही सकते हो। हम्म तो ये खुल रहा है, तो हम इसे इसमें दबा देंगे एफ इलेवन। अच्छा, अभी अभी नहीं काम करेगा, फुल लोडिंग स्क्रीन हो गया, तो एफ इलेवन दबाने से हो जाता है। तो ये जब खुल गया तो इस पर हम जाएंगे ऑप्शंस, ऑप्शंस में आने के बाद वीडियो सेटिंग्स, वीडियो सेटिंग्स के बाद Shaders, Shaders में देखो हमारा यहाँ BSL आ जाए आ जाएगा, तो इसे क्लिक करने से हम इसे यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद आप यहाँ एडजस्ट कर सकते हो आपको क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, या थोड़ा एडवांस में जाके स्काई में जाके यहाँ से बहुत कुछ ऑफ ऑन करके बहुत मज़े ले सकते हो। डन कर दो, डन कर दो, एक और है इधर, डन।
और वीडियो सेटिंग्स में जाके ये डायनामिक लाइटिंग इसे आप फैंसी कर देना, हमेशा जब भी करना इसे फैंसी कर देना, क्योंकि आप जब हाथ में टॉर्च पकड़ोगे तो वो आसपास लाइट करेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसे फैंसी कर देना। और डिटेल्स में जाके आप इनके साथ मज़े कर सकते हो, कौन सा आपके लिए बेस्ट है आप देख सकते हो। ये रेंडर चंक्स 12, ये 12 यूज़ कर सकते हो या इसे 8 भी यूज़ कर सकते हो। 12 प्रेफरेबल है, ये जितना कम रहेगा आपका पीसी उतना फास्ट चलेगा। मैं अभी बोल रहा हूँ ये जितना कम रहेगा उतना स्मूथ गेम प्ले आपको मिलेगा। तो डन करते हैं, डन करते हैं। और इधर सिंगल प्लेयर एक वर्ल्ड में जाते हैं, एक वर्ल्ड में जाते हैं, देखते हैं क्या है, क्या हाल है। जब तक ये वर्ल्ड हो रहा है सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो अगर लाइक नहीं किया है तो। एक चीज़ तो ये वाला Shaders इंस्टॉल हो गया है। BSL Shaders हमेशा की तरह मस्त दिख रहा है। ये मुझे पता नहीं, हम जब भी मैं फुल स्क्रीन करता हूँ थोड़ी देर ब्लैक होता है फिर ऑन हो जाता है। BSL Shaders काफ़ी मस्त Shaders है, आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। अगर BSL पसंद नहीं आए तो आप प्रोजेक्ट ल्यूमा भी जा सकते हो। मैं हर एक वीडियो में प्रोजेक्ट ल्यूमा का नाम ला, लाम बोल रहा हूँ, मैं प्रोजेक्ट ल्यूमा का नाम लेता हूँ क्योंकि प्रोजेक्ट ल्यूमा मेरा फेवरेट Shaders है। और मेरे पास स्टॉक में बहुत सारे टेक्सचर पैक है। आप एक बार बोलो टेक्सचर पैक के बारे में तो मैं लिस्ट डाल दूंगा इधर। हम्म, तो आज का वीडियो यहीं तक, मिलते हैं किसी और वीडियो में। Have a nice day, good bye.
I stay loose, I stay hype, I stay loose, I stay hype. I could do this all night, 'cause I do what I like. Yeah, I do what I like.